बिहार के वर्तमान शिक्षा व्यवस्था के ऊपर आज हम कुछ खुलासा करना चाहते हैं। खुलासा करने से पहले मैं अपना परिचय बता दूं। मेरा नाम है पप्पू कुमार और आप देख रहे हैं PariwartanTak. जिस प्रकार पार्ट वन का रिजल्ट जारी करने के बाद अभी तक रिजल्ट इंटरनेट पे शो नहीं हो रहा है ताकि स्टूडेंट जो है अपना रिजल्ट और अपना परिणाम देख सके, इसको लेकर के जो है कई सारी जो है यूनिवर्सिटी की गड़बड़ियों को देखा गया है। पेपर में अनाउंसमेंट दिया गया है कि अठासी हज़ार कुछ बच्चे जो है पार्ट वन की परीक्षा में सफल हुए हैं, जबकि करीब करीब पैंतीस प्लस हज़ार की संख्या में स्टूडेंटों की जो है परिणाम नहीं आ पाई है और वे फेल हो चुके हैं। हालांकि जिन स्टूडेंट का परिणाम आया हुआ है और जो स्टूडेंट फेल है, उन दोनों के बीच एक कन्फ्यूजन पैदा हुआ है और दोनों स्टूडेंट कन्फ्यूजन में है कि किसका परिणाम आया है और किसका नहीं आया है। बिहार में रिजल्ट जब जारी होता है तब से ही स्टूडेंट के भीतर एक उत्साह, ऊर्जा प्रकट हो जाती है ताकि हम अपने रिजल्ट को देख पाएँ और अपने परिणाम को देखें। लेकिन आज चौथा दिन हो रहा है रिजल्ट डिक्लेयर्ड करने के बाद, लेकिन आज तक अभी तक पोर्टल नहीं खुला और बिहार के शिक्षा व्यवस्था पर यह सबसे बड़ा जो है प्रश्न चिन्ह खड़ा करने वाला सवाल है। चार दिन के बाद भी पार्ट वन का रिजल्ट पोर्टल पर नहीं दिखाया गया। इसका सबसे बड़ा मैं रीजन ये चीज़ बताता हूँ जो कुछ पेपर के माध्यम से निकला हुआ है। जैसे हमारे पास हाथ में एक दैनिक जागरण पेपर का जो है एक कटिंग है, इसमें लिखा हुआ है आपको कि स्नातक के परिणाम में हुई बहुत बड़ी गड़बड़ी, सुधार के नाम पर बंद किया गया पोर्टल। मैं बता दूं दोस्तों कि पार्ट वन की परीक्षा में जो है पचास क्वेश्चन पूछा गया था, पर क्वेश्चन दो नंबर का था, यानी कि यदि 50 क्वेश्चन में से दो तीन क्वेश्चन यदि गलत होते हैं स्टूडेंटों का तो उसका परिणाम जो है सम संख्या में आना चाहिए। लेकिन जो रिजल्ट डिक्लेयर्ड किया गया था वह सम और विषम दोनों संख्याओं में किया गया था रिजल्ट डिक्लेयर्ड, जो कि सबसे बड़ा प्रश्न जो है खड़ा करने वाला था। दूसरी चीज थी कि इसमें जो पोर्टल में कंप्यूटराइज इसकी ओ एम आर सीट की जांच हो रही थी, उसमें जो कोडिंग डाला गया था वह सम संख्या में कोडिंग नहीं डाला गया था। यदि क्वेश्चन जब दो नंबर का एक था और पचास क्वेश्चन पूछा गया था तो उसमें जो भी रिजल्ट आना चाहिए वह सम संख्या में आना चाहिए, न कि विषम संख्या में। लेकिन जो जारी किया गया था पोर्टल पे, जो रिजल्ट को जो है अपलोड किया गया है पोर्टल के माध्यम से, उस पर सम और विषम दोनों संख्याओं में स्टूडेंटों का रिजल्ट जारी किया गया है, जो कि सबसे बड़ा प्रश्न चिन्ह करता है और बिहार की शिक्षा व्यवस्था पर सबसे बड़ा जो है यह प्रश्न चिन्ह है। और बिहार की शिक्षा व्यवस्था क्यों इतना बर्बाद हो रहा है, इसका सबसे मेन कारण है कि बिहार के जितने भी शिक्षा मंत्री बनते हैं वे सारे के सारे भ्रष्ट मामलों में जो है निकल जाते हैं। यदि जब बिहार का शिक्षा मंत्री ही भ्रष्ट हो, बिहार की शिक्षा व्यवस्था ही सही नहीं हो, तो यहाँ के स्टूडेंट पढ़ करके पास होकर के क्या करेंगे। वर्तमान में बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी जी हैं और मेरा उनसे एक ही सवाल है कि यदि आप बिहार के शिक्षा को सुधार नहीं सकते हैं परिणाम और परीक्षा लेने के बाद स्टूडेंटों को सही रूप से परिणाम दे नहीं सकते हैं, उनकी रिजल्ट जो है सही समय पर डिक्लेयर नहीं कर सकते हैं, तो आप बड़ी बड़ी दावे मत कीजिए। अभी फिलहाल जो है आप शिक्षा बहाली को लेकर के एक और बड़ी जो है बयान आपने ट्विटर के माध्यम से दिया है, जिस पर विपक्ष के कई सारे नेताओं ने प्रतिक्रियाएं दी है। लेकिन यहाँ पे पार्ट वन की रिजल्ट डिक्लेयर करने के बाद आज चौथा दिन हो रहा है और बच्चे बस आस लगा करके बैठे हुए हैं कि हमें रिजल्ट का परिणाम जो है आज मिलेगा और कल मिलेगा। जिस प्रकार से सबसे ज़्यादा जो है शिक्षा व्यवस्था पर प्रश्न चिन्ह खड़ा हुआ है पार्ट वन की रिजल्ट देने के बाद आपके ऊपर, यह शिक्षा व्यवस्था बिहार के सबसे ज़्यादा जो है खराब स्थिति में देखी जा रही है। इससे पहले जब 2020 में बिहार में शिक्षा मंत्री बने थे मेवालाल चौधरी जी, उन्होंने सबसे बड़ा भ्रष्ट मामला में जो है पकड़े गए थे। उन्हीं के प्राइवेट स्कूल, उन्हीं के नाम से खोला गया प्राइवेट स्कूल के अंदर बाकायदा शराब की बोतल मिला, जिसके बाद उनके ऊपर एफआईआर हुआ और एफआईआर होने के कारण जो है वह शिक्षा मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिए। जब बिहार के शिक्षा मंत्री खुद भ्रष्ट हो और बिहार के शिक्षा मंत्री के विद्यालय में यदि खुद शराब पकड़ी जाए, जिस बिहार में शराब बंद है, तो आप समझिए कि वैसे मंत्री बिहार के शिक्षा में विकास कैसे करेंगे। जो यूनिवर्सिटी के अध्यक्ष हैं, मेरा उनसे भी आग्रह है कि यदि आप 10 दिनों में आपके पास ऐसी सिस्टम अवेलेबल नहीं है कि आप बच्चों को परिणाम डिक्लेयर कर सकें, तो आप बच्चों को ऐसी जो है आसरा देने की बातें मत करें। हो सके तो आप 10 दिन और समय ले लीजिए, लेकिन जो भी रिजल्ट डिक्लेयर करना है, बच्चों को जो रिजल्ट देना है, स्टूडेंटों को जो परिणाम देना है, वह सही और सटीक परिणाम दे, ताकि बिहार की शिक्षा व्यवस्था पर छात्रों का एक विश्वास बने। ऐसे ही बिहार के शिक्षा व्यवस्था पर इससे पहले भी कई सारी प्रश्न चिन्ह खड़ी हुई है। चार दिन के बाद भी रिजल्ट डिक्लेयर्ड होने के बाद पोर्टल पर नहीं दिखाना, यह बिहार की शिक्षा व्यवस्था के ऊपर सबसे बड़ा जो है एक धब्बा सा लग रहा है। भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, एक तो इनको समय सही समय पे ग्रेजुएशन की जो है डिग्री नहीं देनी है, तीन साल की डिग्री को ये करीब करीब पाँच साल तक ले जाते हैं, और उसके बावजूद भी हर जगह पूरे इंडिया में जितने भी स्टेट हैं, वह प्राइवेट यूनिवर्सिटी हो या गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हो, कोरोना की इतनी बड़ी महामारी में उन्होंने या तो बच्चों की जो है रिजल्ट ना एग्जाम के विदाउट जो है प्रमोट किया, या तो उनकी एग्जाम ऑनलाइन ली गई। लेकिन बिहार सरकार ने इन दोनों में से कोई भी काम समय पर नहीं किया। लेकिन बाद में यदि एक पहल भी किया और एग्जाम भी लिया ओ एम आर सीट पर, तो भी कंप्यूटराइज कोडिंग कोडिंग के अनुसार इतनी बड़ी गड़बड़ी की गई ताकि बिहार के स्टूडेंटों को एक बार फिर जो है बिहार की शिक्षा व्यवस्था से भरोसा ही उठ गई। मुझे लगता है कि बिहार के यूनिवर्सिटी में जितने ही टेक्नीशियन बहाल होते हैं, टेक्नोलॉजी से जुड़े हुए जितने भी वर्कर इसमें काम करने के लिए आते हैं, या तो वे फ्रेशर के तौर पे आते हैं यहाँ पर ट्रेनिंग लेने के लिए, या ट्रेनिंग लेने के तुरंत बाद उनको बिहार के ही शिक्षा व्यवस्था में लगा दी जाती है, जिसकी वजह से यह सबसे बड़ी गड़बड़ी हो रही है। जब पहले ही डिक्लेयर्ड किया गया था कि 50 क्वेश्चन और पर क्वेश्चन दो नंबर का होगा, तो कंप्यूटर में कोडिंग के तौर पे सम संख्या के अनुसार रिजल्ट जारी करना चाहिए, तो उसमें कोडिंग विषम संख्या में क्यों किया गया, यह सबसे बड़ी सवाल है। अतः बिहार के शिक्षा मंत्री तथा भीमराव अंबेडकर बोर्ड अध्यक्ष से भी जो है मेरा आग्रह है कि आप बिहार के स्टूडेंटों के ऊपर जो है इतनी बड़ी जो है बर्बरता करने की कोशिश न करें। बिहार के स्टूडेंटों के भविष्य को अंधकार में ढकेलने की कोशिश न करें, जहां तक हो सके तो इनके भविष्य को बनाने की कोशिश करें तथा इस प्रकार से दुरुपयोग जो है शिक्षा की नहीं की जानी चाहिए और बिहार के स्टूडेंटों को जो है सही समय पर रिजल्ट घोषित कर उनके अंदर बिहार की शिक्षा व्यवस्था के प्रति एक भरोसा और एक ऊर्जा पैदा करनी चाहिए। कैमरामैन विश्वजीत के साथ परिवर्तन तक से मैं पप्पू कुमार।